हेलो दोस्तों, आज हम Shree Digvijay cement company limited के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखेंगे। तो फ्रेंड, सबसे पहले इनकम देख लेते हैं। फ्रेंड देखिए, जो हमें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखा है वो दे रखा है चौदह हज़ार तीन सौ पैंतालीस लाख। फ्रेंड जो ये वैल्यू दे रखे हैं वे रुपीज़ इन लाख्स में दे रखे हैं। देखिए इधर देखो, ये देखिए रुपीज़ इन लाख्स, तो जो भी यहाँ पे फिगर दे रखे हैं वो रुपीज़ इन लाख्स हैं। तो चलिए अभी फ्रेंड रिजल्ट देखते हैं इनके। देखिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना है, चौदह हज़ार तीन सौ पैंतालीस लाख, अदर इनकम दो सौ आठ लाख, तो हमारी टोटल इनकम कितनी है, चौदह हज़ार पाँच सौ तिरवंजा लाख के अराउंड है। और पिछले क्वार्टर में कितनी थी, नौ हज़ार सात सौ उनहत्तर लाख, और पिछले साल सेम क्वार्टर में थी बारह हज़ार दो सौ अट्ठासी लाख। तो फ्रेंड यदि हम इनकम देखें तो पिछले क्वार्टर से भी और लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से दोनों से ज़्यादा आई है, तो हमारी इंप्रूवमेंट है इनकम में। अभी हम खर्चे देखेंगे, यदि हमारे खर्चे भी उसके अकॉर्डिंग थोड़े अराउंड ही हुए, थोड़े से कम हुए, तो हमारे रिजल्ट अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए अभी खर्चे देखते हैं, खर्चे कितने हुए हैं टोटल। देखिए फ्रेंड, हमारे टोटल खर्चे कितने हैं इस क्वार्टर में, बारह हज़ार तीन सौ इक्यासी लाख। पिछले क्वार्टर में कितने थे, नौ हज़ार तीन सौ चौंसठ लाख, और सेम क्वार्टर में पिछले साल थे दस हज़ार आठ सौ उनंचा लाख रुपए। तो फ्रेंड प्रॉफिट बिफोर टैक्स देख लेते हैं। इस क्वार्टर में है दो हज़ार एक सौ बहत्तर लाख रुपए, पिछले क्वार्टर में था चार सौ चार लाख, और पिछले साल सेम क्वार्टर में था चौदह सौ उनतालीस लाख रुपए। तो फ्रेंड प्रॉफिट बिफोर टैक्स हमारा अच्छा खासा है इस क्वार्टर में। चलिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देख लेते हैं अभी। जो profit for the paid after tax है वो कितना है, चौदह सौ दो लाख रुपए, और पिछले क्वार्टर में था दो सौ छप्पन लाख, और पिछले साल सेम क्वार्टर में था नौ सौ चौंतालीस लाख रुपए। तो फ्रेंड यहाँ पर देखने से तो ऐसे लग रहा है कि हमारे रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं। चलिए अभी आगे देखते हैं। तो फ्रेंड अभी हम ईपीएस देख लेते हैं, अर्निंग पर शेयर। जब हमें फाइनल देखना होता है वो ईपीएस ही देखते हैं, उससे हमें पता लग जाता है कि हमारे रिजल्ट कितने अच्छे हैं कितने बुरे हैं। तो देखिए इस क्वार्टर का जो बेसिक अर्निंग पर शेयर है वो है zero point nine nine rupees, that is ninety nine पैसा पर शेयर। पिछले क्वार्टर में था zero point one eight rupees, that is eighteen पैसा, और पिछले साल सेम क्वार्टर में था zero point six seven rupees, that is sixty seven पैसा। तो फ्रेंड हमारा बेसिक अर्निंग पर शेयर पिछले क्वार्टर और पिछले साल के सेम क्वार्टर दोनों से ज़्यादा है, तो हमारे रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, है अराउंड इसमें पिछले साल के मुकाबले forty to fifty percent improvement हुई है। ठीक है फ्रेंड, ओके फ्रेंड, thanks.